एलो एब्रिवान वेलकम चुने हावी व्लॉग आप सभी का ने हावी व्लॉग में बहुत बहुत स्वाकत हैं मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बेसन की बहुत ही आसान सी रेसिपी जिसे आप अपने घर पर बहुत आसान तरीके से बना सकते हैं स्पेशली तब आ तो ने बड़ा तरीके साथ पाउडर फोड़ासा लाल मिर्श का पाउडर और थोड़ा सा पानी पानी आपको नॉर्मल ही लेना है गरम पानी की जरुआत नहीं है इसे अच्छे से हमें कर देना है मिक्स इसे वन डारेक्शन पर ही कंटीनियो मिक्स करते जहाना है और तो बैट जीरा जो कि तड़का जैसे तुरंट इसमें डालना है हमें बेशन का घूल और इसे कंटिरियों ना मिक्स करते जाना है आपको चमच रोकना नहीं क्योंकि बेशन जो होता है तो आप गयास को लो फ्लेम पे रखिएगा उसके बाद यह देखिए तो बिल्कुल इसा उसके सब्लैना करते हैं जोलें दी ओफ sotto इस अपणा और देखिए मेरेट का जाना चाला है और श़्हाय है इसरे सब्सक्च रिढ़ना साथ को पनाने के जहते हो आपको तो नहीं कुझा है घल डान शबत इसे दिजाव चाहता हैं एहा हो आपाल ने कुछ प्रिंगे पोर डाली है उसके बाद में डाल रहे है रेट चिली इसमें जैसे तड़का आ जाता है उसमें तुरंत बड़ा कटा हुआ प्यास डाल दीजिए अपी तो फ्लेम हाई पर ही रखा है मैंने क्योंकि मुझे स्पीडली ही करना है तो देखिए जो प्यास हलका ब्राउन हो गया तो मैंने कस्तूरी मेथी भी डाल दी तो नमक ताकि अच्छे से गल जाए देखिए बहुत अच्छे से जो है पक चुका था तो मैंने हल्दी आ लाल दी थी आधी चंबच उसके बाद 2 चंबच मैंने अधनिया का पॉड़र डाल था उसके बाद एक बड़ी लाल मिर्च का पौर्ड़ डाला था यह बड़ी च मर तो यह जो है जो है छी नहीं है जो और छीज चातेयों प्रेश बाद में पानी तक एक प्रेफ करना है दम झाल एक अच्छछे से बॉयल में तो आपने जो गतले बना यह जो आप ऑसे आप ऐसे और यह देखी मैंने सारे इसमे डाल दिये थे और यह धीमे आज पर अच्छे से पग भी चुका है और अच्छे से बॉयल होकर यह गाढ़ा भी हो चुका है तो मैं से अरे थनीशे गार्णिश कर देती हूं यह बिल्कुल रेडी है सर्फ करने के लिए और टेस्ट तो बहुत